बहुत अच्छी थी गाने और बहुत सारे सीन्स अच्छे थी कोमेडी वगिर अच्छी थी? येस इसकी ज्यादा कोमेडी थी? अनिलकपूर के या वरुंधाउन के? अनिलकपूर की आरा अडवानी का काम के सलन्ग? अच्छा था अच्छा था और जो नितिव महम हैं उनका काम कई आपको अच्छा फिल्म में जो सपोर्टिंग काश्ट है, जैसे मनेज स्पोल, प्रजक्ट, पॉल्ी इह काम के सा था। वो भी बहुत अच्छा था। पढ़निटा काम आपको अच्छा लागा। फिल्म कही बोर तो नहीं किया आपके? नो अट ओफाइब कितने देंगे? मतलब? अट ओफाइब कितने इस्टार देंगे? फाइब मैसे बाईब कैसे लगी मुवी? एक नंबर वो जयादा पिल्ड़ी जयादा एक पर अकपूर के एक्टिंग वह अच्छी थी थी वह अच्छी तो बहुँन किस पर रूप की या और अनिल सर की? ने अनिल सर अनिल सर की जयादा? वह अनिल सर के जयादा? अफकोस, हाँ, डेफिनेटली काफी अच्छी थी थिक यह था फिल्म है एमोशन जादा था या कोमेडी थी या शादी के ऊपर डेपैंड था एक रेलेशन के ऊपर था और कोमेडी थी कि एक रेलेशन सिप को कैसे बचाए जाए जानेज कर सकते हैं ओको आपने फिल्म एंज्योई की आउट ओफाइब फाइब फॉर थी लगी मोगी अच्छी जादा फिल्म है कोमेडी एंटेटेन में कोमेडी थी और अच्छी थी फैमिली वेलियूस बता ही इसमें हाँ फैमिली थी अच्छी मतलब इमोशनल वगेरा भी है या फिर पूरी तरह स इमोशनल है इमोशनल है और जो फैमिली वेलियूस है वो दर्साने कोसिस की अच्छी कि इसमें को हर बताब की कपल जो थी थार्टी-फोर्टी की एज में है जो शादी का थोड़ा सा चलरा रिलेशनसी में है उनको जरूर देखना चाहिए क्योंकि रियली रिखता है कि बह लिकाफूर का जो था वो रोल बहुत अच्छा थी फिल्म में नितु जी है उनका काम के साथ आ कि अराइडवानी इनका काम के साथ नी काम जबर्दस था एक्टम मिली जूली बहुत अच्छी मूवी है जिस देखना चाहिए मैं आपको केसी लगी मूवी नाइस नितु में बहुत सालों बाद बड़े पर वापिस है तो उनके एक्टिंग के इसी थी कुछ बदलाओ था एक्टिंग में या पर पहले जैसे ही थी था पहले जैसे थी फिल्में इंटर्टेंडमेंट है हां बोर तो नहीं करती ने ने बहुत अच्छी में आपको कितने रहिए मैं पर आपको कैसे लगी